नोन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स के लिए एंटरे स tapping इंटरा बन्स करें परभे में इंटर्णा । कि अ। जोरावर, जरना इलना जिन्देगी मैं सिर्फ दौलत लूटी है, बहु बेटियों की इज्जत नहीं, समझा? मुझे, मुझे माफ कर दो सर्दार, माफी हम से नहीं, इस लड़की से मांग जिसकी इजत पे तुहाँ डाला रहा, माफी, इस मामुरी लड़की से, ये क्या कह रहें सर्दार? मैं कहता हूं माफी, मैं कहता हूं माफी, माफी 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 मांग जरावर, मैं कहता हूँ माफी मांग माफी मांग जुरावाद ये मा बेहनों की जद कल उठे रहा है आज के बाद ये जलील आद्मी हमारी किरो में अजर ना आने पाए अज हमका विश्वास हो गया कि हमरे बाद हमरी बंदूक उठाने वाले हाथ मजबूत हो चुके है तोहार जैसा बाप हमने आज तक नहीं देगा जोन अपने ही बेटे के हाथों में कलम की जगे बंदूक दे दी वह इसलिए केस बिहड मा जिंदा रहने के लिए कलम के नाही बंदूक की जरुवत पड़त है आग लगे इंबी हड़के जोन तुमको ठाकू जनरल से डाकू जनरल सिंग बना दिया लेकिन याद रखियो इस वीराने को तुम हमरे बेटे की तकदीर में लिख दो ये कभी नहीं हो सकत समझे ठगरायन तुसे कतनी वार का है कि मा तेसे पत्थर फोड़नी की कोशिस मत किया कर तु कुछ भी कह ले डाकू का बेटा डाकू ही बनेगा फोलीस ओफिसर कभी नहीं बन सकता तो हर बात तो एक अच्छा किसान रहा फिर तुम डाको कैसे बन गये माग, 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 माग सुरह, सुरह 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 सूराज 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 ठाकुर जावा जावा मैं लुट गई, मैं बर्बाद हो गई मेरे सूराज को जो रावर उठा के ले गया किसी भी तरह ओके बचा लो ओके बचा लो ठाकुर थाव, मतनूर बचल flor... जाल! पाव! जाल! लृर बचल roz इनिस्पेक्टर साब, इनिस्पेक्टर साब, डाकू जनर्रेल सिंग का साथी जोरावर, सोना पुर्गाव में, रज्जो बाई के कोटे पे है रज्जो यह बाबा, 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 बाबा गाउसे यह खबराई है, कि हमारा, सूरेच बुलिस्थाने मे है सग्राम, सग्राम, मैंने सुनाता के मुझे गिरिफतार करने के लिए सरकार ने, किसे मर्द को तायनाद किया है मगर एक बच्चे का सारा लेकर मुझे गिरिफतार करने वाला, कभी मर्द नहीं हो सकता जर्नेल सिंग, मेरी मर्दानगी का सबसे बड़ा सबूत, यही है कि तुम अभी तक जिन्दा हो, वरना, वरना वो च्छाती, तुमारे पास नहीं है, जो इन सब की गोलियों का लोहा परतास्त कर सके तो आगे बड़ा और गिरिफतार करने मुझे, जब तक मेरा बेटा तुमारे पास है, मैं तो अत्यार रखते वे भी नहत्ता हूँ अगर यहां एक डाकू आता, तो जरूर गिरिफतार कर लिया जाता, मगर एक बाप आया है, जिसका बेटा खो गया है दुराज जिसका बेटार, जिसका बेटार, तुमारे बाबा तुम्हें ले ले इनिस्पेक्टर साहब, जनरल एलाज की मुलाकात हमें सा याद रखिए, कि कौनो मर्ज से मुलाकात हुई रही माँ भाणी की कसम जिन नगी में के तमना रहेगी कि कर मा उताये, तो तुम्हे गोली से आए, कौनो बुजदिल की गोली से नहीं संग्राम सिंग, हाथ हडाकों को छोड़ दे न, आखिर से तुम्हारा मतलब क्या है? मेरा मतलब है सर, कि जुर्म करना दिमागी बीमारी है, और इसका इलाज सक्ती से नहीं, नर्मियों और भरोसे के जरीए किया जा सकता है मुझे तुम्हारे लेक्चर की रहीं, एक्शन की जरूरत है, 24 गंड़े के अंदर अंदर चानरल से गरफतार होना ही चाहिए इस माइ आउडर, अंडर्स्टार्न? येस सर, करम ही इंसान का धरम है ठाकूर, हमार सूरज बड़े स्कूल में जारीगा खूब बड़ेगा देखना, मैं इसे पुलिस का सबसे बड़ा अपसर बनाऊंगी और, और हमार सूरज जब पहली बार पुलिस की वर्दी पहन के आएगा तो, तो हम दोना उसे सलूट करेंगी चमपा, तु ये दिन में सपने देखना कब बंग करेगी? ठाकूर, तो है हमरी कसम, हम तो है नहीं जाने देंगे, हम तो है नहीं जाने लगे ठाकूर, बेहड में आकर कोई उसे ललकारे, ये ठाकुर कभी सैन नहीं कर सकते, हड़ा चमपा नहीं ठाकुर, उड़ जा ठाकुर, ठाकुर चनल सिंग, तुम चारों तरफ से पुलीस के घहरे में लिए जा चुके हो, हत्यार फेक दो, और अपने आप को कानून के हवाले कर दो, मैं कोशिश करूँगा कि तुम है, और तुम्हारे साथियों को कम से कम सजा मिले, वरना अपनी और अपने साथियों के मौत के जिम्मेदार, तुम खुद होगे ψ घहोगोगो चाफ़ चो को खुम खुम्हारे साथियों के तुम्हारे साथियों के धुम्हारे साथियों जा दवाले साथा पुम जा एिए हुआ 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 हुआ! यह यह अँजू शाख़ू दून शाख़ू fak मस चाख़ूँ खराब है १ार्चा चाल यह दुनिया कोईगी के सूरज एक करका पेटा था नहीं नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा जाकोई, नहीं जाकोई, ले मैं जाकोई चपाग, चपाग हमारे सूरज को इक खाली वर्ती और बंदुक के साइसे तो रखना, उसे ऐसा एक सूरज बनाना, ऐसा एक सूरज बनाना जो हमेशा चमकता रहे चपाग, तुम तुम मुझे बचन देते हो ना मुसे, मुसे अपने जैसे कभी नहीं बनाना, चपाग कभी, कभी चपाग, चपाग जैसे कभी कर चपाग कर लाग कर लाग वप्यूदाई! किस की बेटी हैं आप हाँ बोलो ना पापा की पापा की बेटी है ममी की नहीं है ना हाँ गोड गयर यह ला जा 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 खेलो क्या बात है मिस्स संग्राम सिंग आज सुबसे परिशान नजद आ रही हो यह खत किसका है दाको जर्नल सिंग का मेसेज आया है वो आपसे बिहड में भवानी मा की मंदिल में आके लिए बिना हत्यार मिलना चाहता है चनायल सिंग तुमने मुझे बिना हत्यार अके लिए बुलाएं मैं अकेला यहां हूँ तुम्हा के लिए आए इस्पेक्टर फिर में तो हमेशा के लिए अकेला हो गया चर्नल जिन्दगी की जैंग हार गया इस्पेक्टर मौत ने उसके जिन्दगी का सबसे बड़ा साहरा चीन लिया वहाथ जो हमेशा मेरे दावन से गुनाहों की दाग मिटानी की कोशिश किया करते थे वहाथ चीता की आग में जल्क राख हो गया आम सारे लेकिन मुझे यहां क्यों बुला अपनी बीवी को दियो वह वचन निबाने के लिए मैं अपने आपको तुम्हारे कानून के हवाले करने आया हूँ क्या है इस्प्टर चमप ठीक आ करती थी डाको की तक्दीर विधाता के कलम से ने बलके बंदो की कोली से लिखिये होती है ठीक आ था उसने उसे तुम्हें गवाँ चुका मगर उसकी निशानी को ने खोना जाता एक बात बताओ इस्प्टर अगर मैं अपने आपको तुम्हारे कानून के हवाले कर दू तो तुम्हारा कानून मेरे बेटे के साथ क्या सुलुक करेगा कानून तो सरिफ इंसाफ करेगा और जहां तक तुम्हारे बेटे का सवाल है उसके साथ सुलुक मैं करूंगा पाप जैसा मैं उसे डाको नहीं इंसान बनाऊंगा उसके हाथ में बंदूक नहीं कलम थमाऊंगा पाप ने सारी सिंदगी चुर्म किये पेटा बढ़ा होकर सारी दुनिया के साथ इंसाफ करेगा मुझे एक बचन दे इस्पेक्टर मेरे बेटे की जिन्दगी की खिताब में आज के बाद मेरे नम कभी नहीं आएगा पदा करो इस्पेक्टर मैं बादा करता हूं करता हूं है झाल कर दो कर दो थाइन। कि अख कर दो. कर दो जब कर दो दो नगों है कर दो एल मामन कर दो आपा जाल सुने मोड़िता जड़रत कर दो वहा है कर दो कि अ कर दो दो है कि अपता है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है चन्नेयल सिंग संगराम सिंग आप परसोंबाद कहीं कहीं मेरे सूरज को तो कुछ नहीं हुआ ना क्या बात करते जैनेयल सिंग मेरे होते हुए तुम्हारे बेटे को कभी कुछ हो सकता है क्या हुआ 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 है तुम्हारी बर्सों की तफस्या आज पूरी हो गई तुम्हारा बेटा सूरज पुलीस अफसर बन गया है चैनल सिंग क्या सोच रहा हुआ कुछ नहीं पुराने जखम याद आगे है दुखों की आदत पड़ चुकी है न सारी जिंदगी मायूसी के अंधेरों में गुजर गई अचानल खुशियों का सुरश सामने आएगा तो आँखों से आंसों की जगा खुन में नेकलेगा जब खुशी का दिना आया तो हिम्मत हार गया है संगराम सिंग अगर ऐसा कुछ हुआ तो बिचे समा लेना समा लेना भाई पुलीस ट्रेनिंग स्कूल के सबसे होनार स्टूडेंट श्री संगराम सिंग के पेटे सूरच सिंग जो इस बैच में अवबल आये है उनको हमारे महकमे की तरफ से सोड अफ ऑनर दी जाती है सूरच सिंग पुलीस झाल भी सुर्च स्कूल झाल सुर्च सुर्च पुल सुर्च सुर्च स्कूल घे ख्यूभ, जुटरो ईज दूदश वह थे अप rozp कि भुआ बेड़ा बढ़ा बेडि़ बेडा बेरे सबस्केर के लिए जब हमारा सुरज पहली बार पुलीस की वर्दी पहन के आये खला, तम दोना उसे सलुट करेंगे मुबारुक हो सुरज आप मुझे सलुट क्यों कर रहें बाबा, पिटा, मुझे मा को सलाम कर रहा था, जिस ने तुमें चनम दिया लीजी है मा हैंसम यंग ब्रदर, आपकी ये बहन, आपका ये ड्रेस अपने हादों से आयन करके लाई है, क्योंकि आज आपके ड्यूटी का पहला दिन है, और आपकी ये ग्रेट सिस्टर आपको आशरवात देती है, कि आप ये डाडी की तरह बहुत बड़े ओफिसर बन जा लाई या नहीं? क्यों ने लगाए? वहरी गुद। सुरज, क्यानून की जिस रास्ते पर आज से तुम कदम रखने वाले हो, वह रास्ता बहुत कठन है उस रास्ते पर चलते वक्त, तुम्हारे कदमों को तौलत की जंजीरों से चकड़ा जाएगा तुम्हारे रिष्टे, तुम्हारी कमजोरी बना दिये जाएगे और तुम्हें चांद से मात देने की थंकी भी दी जाएगी लेकिन अगर तुम इन सब चीजों को ठुकरा कर आगे निकलोगे तो मन्जल तुम्हारे सामने होगी डैडी मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं अपनी आखनी साथ तक कानून की हिफाज़त करूँगा वेस्ट अफ लक, थैंक यू डैडी बिटा, भगवान तुछी तरक्की दे यह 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 उट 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 आप अ पार अ पार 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 आ आरा पार जो करने जो एक यान आपे कर दो एक तुम्हा है। थाव कुम्हाँ प्रॉत्र हिस्पी का। यहाँ डॉटी कि यहाँ तर लोगीज़ी है। इंस्पेक्टर शर्मा है जी नियृ सर्विस सर्व मैंद्टेस्टर मैं जी है। मोगी ल्त भीन मैंद्ट्राइब है। यह कंप्लेंट बुक खाली क्यों आप तो जानते हैं सर यह कंप्लेंट बुक एक क्राइम रिपोर्ट होती है और जिस इलाके में रामराज्य है वहां कंप्लेंट कौन करेगा तो बुक एक करेगा यहां करेगा तो जानते हैं आप एड़ी है आप एकी आप चल चल दारू बना, यह जगू दादा की बस्ते है, यहां पुलिस वालों से क्या डरना कि बस्ते है, झालों से क्या झालों से क्यों चौब इम यालों से क्यादा। हुआ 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 है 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 सर आपने यह यह रहा तुम्हारे रामराज का पहला रावन शर्मा आज से कंप्लेण बुक लिखना शुरू करो सर आपने अच्छा ने किया सर इसका बॉस बड़ा खताओन है इसका बॉस इस इलाके का बाच्छा है सर मिस्टर शर्मा लगता है आपकी हिस्ट्री बड़ी कमजोर है हिंदुस्तान से बाच्छाहत 30-35 साल हुए खतम हो चुकी है नहीं सर मेरा मतलब है सर मैं तुम्हारा मतलब अच्छी तरह जानता हो शर्मा इस पुली स्टेशन में वही होगा जो कानून की किताबों में लिखा गया है समझे लेकिन सर इस इलाके में आपके उस किताब का नहीं जावर का कानून चलता है लाओ जाप ल करा करें लाओ जाप, लाओ जाप सीért में जाप ल ध मातल और लाओ जाप, दातेशन सर भाफ से क्क्तिक है अजित क्षuzu हम भंकर गया लाल परी को कले से दगा हरे तिक्रिक की रुए में वोपो उड़ा लाल परी को कले से दगा जवानी है शुमपा इक शाटी उतने की बाहों में जूमके तुगा जूमके तुगा, जूमके तुगा हरे तिक्रिक के दुए में वोपो उड़ा लाल परी को कले से जगा जवानी शुमका इक शाटी उतने की बाहों में जूमके तुगा जूमके तुगा, अहां जूमके बाहों में जूमके तुगा तुगा फरदा उठेगा नोटने बारा फुद ही लुटेगा जूमके तुगा जवाएगा बचके तुगा पीर से हटेगा, हर्णा उठेगा, लूटने वाला, खुद ही लुटेगा, जाएगा घचके का सिक्रिक के धुए में वह पूड़ा, लाई पर एको करे से जगा, जमानी है शंपा एक शाम की, उतने की बाहों में जूंके तुगा, जूंके तुगा लाई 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 अभनी है यारी आयाया आयाया दुनिया से सारी तुगा लाई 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 दिख्रेट के धूए में वों को उड़ा लाल परीकों कले से लगा जा अपनी है शुमा इक शाम की उद्ने के बाहों में जूनके तुगा जूनके तुगा आहा तुगा जुमा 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 ना मोगे शाओ, ना मोगे शाओ, ना मोगे शाओ, नितिने वाला है Beautiful, wonderful, marvelous, welcome, welcome, welcome inspector. आज ऐसी कौन सी खास बात है कि कानून खुद चलकर हमारे पास आया है ये इलाका अब मेरे चार्ज में जाबर और इसमें जितने भी गैर कानूनी धंदे हैं उनका तालुक कहीं न कहीं किसी न किसी तरह तुमसे है बहुत पुरानी कहावत है इंस्पेक्टर सहाव कत्रा कत्रा समंदर में ही जाकर मिलता है और मैं उसी समंदर के बाहों को रोकने आया हूँ जाबर मैं तुमसे पहली और आखरी बार कहता हूँ कि आज के बाद तुम्हारे सारे गेर कानूनी धंदे बंद हो जाने चाहिए वरना मैं तुम्हें तबाह कर दूँगा 322 हड़ियों की जोड़ों पर इंसान का जिस्म खड़ा होता है और उतने ही अड़ों पर चाबर की काली दुनिया भी ये जाबर की काली दुनिया है इंस्पेक्टर हमारा एक अड़ा तूटेगा तुम्हारा एक जोड़ तूटेगा ये वर्दी नहीं कफन है मेरे लिए जाबर और इसे पहनने वाले खत्रों से नहीं डरते तो प्रामिस क्यों इंस्पेक्टर इसे देखकर ता जुब हो रहा है ना ये जाबर के समंदर की सबसे चोटी मचली है जिस पर तुमने गानून का जाल पेका था लेकिन अब अब भी आजाद है हन्जा हम बहुत गरीब हैं बड़े मुश्कित से गुजारा करते हैं हम तुमें पैसे कहां से देंगे चुपकर फुलन देवी फारन कबड की चाबी दे बना एली जी को अब बना को दूआ को दूआ अरे तू हां मैं जी जा जी आपकी प्यारी साली लेकिन आपने तो मार मार के मेरा भरता बना दिया वनीशा ऐसा मजाग फिर मत करना छी मेरे तो जानी निकल गए थी तुम लोगों को अपनी जान की पड़ी है मेरे तो यहां सूसु ही निकलने वाला था मेरा प्यारा बिट्रू अंटे अंटे में टेक्सी ले आया अच्छा दीदी ओके जी जा जी मैं चलती हूँ इतनी जल्दी काय को जाती कल चले जाना अरे दीदी दो महिने की तो बात है उसके बाद इग्जाम्स खतम और कॉलेज की सिंदगी भी आप दोनों ने इतनी तकलीफे उठा कर मुझे पड़ाया है पस उसके बाद आप दोनों आराम करेंगे और मैं नौक री अच्छा मैं चलती हूँ पाई जी जाजी पाई बाई बै बिट्साफ फिकर मत करें जावर आप पहुंच जाएगा पाई अलो एंस्पेक्टर सूरज स्पीकिए इंस्पेक्टर सूरज अच्पेर तीन बजए पार्सागाव चेग्पोस से नामी स्मगलत चाबर कमाल एक गाड़ी में पास होने वाला है चाबर कमाल? मगर आप कौन बोल रही है? आपकी शुप चित्ति जबर साथ हाँ बोलो शर्मा चाबर से, इंस्पेक्टर सुरज को खबर मिल चुकी है कि आपका माल पारसा गाउं चेक बोस से गुजरेगा इसलिए उसने वहाँ नाकाबंदे करके रखिये नाकाबंदी? हाँ वो क्या होता है? वहाँ से गुजरती हुई हर गाड़ी वो लोग चेक करेंगे अच्छा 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 ऐसी बात है पहरी बार सुनाए ना इसलिए समझ में नहीं आया लेकिन चाबर का माल जाएगा जरूर जाएगा सर हमने हर कार हर ट्रक की तलाशी ले ली कहीं कुछ नहीं मिला सर लगता है अपको किसी ने गलत ख़बर दी कहीं कुछ भी नहीं मिला नहीं मेरी इंफॉमेशन गलत नहीं हो सकती गो बाक ऐल चेक ओके सर छलो एई नीच उत्रो तलाशी लेनी है तलाशी हाँ तुम आगे के गाड़ी देखो ओके सर मैं यहां तलाशी लेता हूँ जाएने दो करगा धरी दो का करगें धरन्लों हमें तुम आम एका खाएं क्वार अजग मैकाल अजग मैकाल कर दो आ कि अगूख छो दो निरंग बंग पायर के आ कि अगया कर दो प्रोली है कि अगति है अगया कि बंग गज़ को चटार दोब मैं है झाल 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 तो इंस्पेक्टर, तो ने एंथनी को पकड़े लिया जाबर के आदमी को पकड़ने का अंजाम एंथनी, मैं तुम्हारी सजा कम करवाने की पूरी कोशिश करूगा अगर तुम कबूल कर लो के तुम जाबर के आदमी हो जाबर? काड़ प्रामिस साब, आप उनने पहले कभी उसका नाम नहीं सुना ये वही नाम है एंथनी, जिसकी वज़े से तुम्हे साथ साल की सजा हो सकती है साथ साल हाँ एंथनी, जरा सोचो, तुम्हारे बगेर तुम्हारे बीवी और बच्चे का क्या होगा अंथनी वसम्तिया दजक्त्र ठीक कहता है तु बता क्यूने देता की जाबर का काम तु करता है हमारे क्या हालत है, तेरे को क्या पता घर में खाने कोभे कुछ नहीं है जब तक जाबर जिंदा है अपनको ँखाने पीने का कोई तकलीब नहीं होगा कर दो जापर कहा है? मुझे नहीं मालूम पता जापर कहा है? वो रंग मैल थेटर की पासवाली कंस्ट्रक्शन कंपनी में गया हुआ जागेरा जब कुटा पागल हो जाता है तो उसे मार देना चाहिए और एंथनी पागल हो चुका है वो तो पुरिसी उसे मार देगी पुरिसी उसे अफेटर के पास जब आपका भागा वा उसे अफेटर के पास जहाँ जाबर की बिल्डिंग बन रही है वहाँ मिलेका जाके देख लिजी जाबर का जादू जब सर चड़कर बोलता है तो पुलिस वाला खूनी और खूनी गवाँ बन जाता है शाबार जागिरा थेंक्यू मस अब इंस्पेक्टर सूरज को पुलिस मेडल नहीं हतकड़ी पहनाएगी गवाँ के बयानात और लाश की पोस्माटम के रिपोर्ट से ये साबित हो चुका है कि मुल्जिम सूरज सिंग ने अन्थोनी को ये मारत की चट से नीचे फेक दिया था जिसकी वज़े से उसकी मौत हो चुकी थी लिहाजा ये अदालत मुल्जिम सूरज सिंग को परी मैं लॉड इन फोटोस का इस केस से कह तालुक है तालुक है यूर उनर यूर उनर ये फोटो इंस्पेक्टर सूरज को बेगुना साबित करके असली मुझरिम को फांसी के तक्ते पर चड़ा सकती है क्या आप अदालत को बता सकती है के तस्वीरे आपको कहां से मिली है मिली नहीं यूर उनर मैंने खुद खींची उस वक्त में वहीं थी जब यहादसा हुआ था और इंस्पेक्टर सूरज सिंग निर्दोश होते हुए भी पकड़ा गया छोड़ दे मुझे छोड़ दे छोड़ दे मुझे छोड़ छोड़ दे इस नए सुबूत की रोश्णी में इंस्पेक्टर सूरज सिंग के खिलाब मुकदमा नहीं चलाए जा सकता लिहादा यह अदालत इन्हें बाहिजद बरी करती है थैंक यू रॉनर थैंक यू थैंक यू बरी मच आज आपने आपने मेरा नाम गीता है होना ही चाहिए आज आपने मुझे आदालत में बेगुना थाबित करके मुझ पर ही नहीं बलकि इन्साफ पर भी बहुत बड़ा इसान किया है यह इसान नहीं मेरा फर्ज है जब तक जिंदगी रहेगी मैं नाइन्साफी के खिलाफ लगती रहूँगी जावर को चनौती देने का मतलब है मौत को दावत देना हरे इतना नहीं समझती कि तेरे बुढ़े बाब के कंधों में अब इतनी शक्ती नहीं रही कि जवान बेटी की अर्थी का बोज उठा सके आप कैसी बाते कर रहें पापा मुझे तो कुछ नहीं होगा आप तो खामखा मैं तेरी एक नहीं सुनने वाला हम लोग आज ये शहर छोड़ देंगे अगर बेटी की जगे बेटा होता तो आप कभी जाते तब क्यूं जाता जवान बेटे का साहरा बाप को जुकने नहीं देता तो फिर आप क्यू जा रहें बाबा आपका बेटा तो आपके सामने खड़ा है हाँ बाबा मुझे आशिरवाद दो बाबा कि जो काम आपका बेटा अधूरा छोड़ गया है वो मैं पूरा कर सकूँ अगवान तुझे सुखे रखे बेटा आओ अरे ये क्या बता मीजी है शारा ये चिन नपंगे छोड़ों कहा लेके जा रहे हो मुझे तुम्हारी वज़े से मेरे हाथों एक गुंडा बच निकला गुंडे तो तुम भी हो जो मुझे यहां भगा कर ले आए एक शदीफ लड़की को भगाने के जुर्म में मैं तुम्हें साथ साथ की सजा करवाऊंगी इसकी नौबत नहीं आईगी मेम साब शायद आप नहीं जानती के मैं खुद एक पुलीस इंस्पेक्टर हूँ अरे जा जा वहाँ देखे तुझ जैसे पुलीस इंस्पेक्टर वो तो बाद में देख ले ना पहले चाबी तो ढूड़ो वरना घर कैसे जाओगी हाँ मेम साब चाबी तो अब सुबह ही मिलेगी लगता है आज की रात किसी आसपास के गाओं में गुजरनी पड़ेगी तुमने मेरे आदमी जागीरा को बक्रे जाने से बचाया हम बहुत खुश हुए बस इसी तरह सुरच के साथ प्यार का नाटक रचाती रहो फिर तुमें किसी बात की तकलीप नहीं होगी ना रहने की, ना खाने की, और ना पैसों की नहीं, नहीं मैं ये नहीं कर सकती ये बात तो तुम पहले भी कह चुकी हो हाँ, कही थी, लेकिन जो आप कह रही हूँ, वो करके दिखाऊंगी मुझे ना सुनने की आदत नहीं, समझे अंटी, अंटी अरे, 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 बड़ा प्यारा बच्चा है वे, क्या नम है बिटी तुमारा? बिट्टू एंथनी बिट्टू एंथनी वेनिशा, आजकल शहर में बहुत गुंड़े आए वे, बच्चे उठा ले जाते हैं समाल कर अगने से, जा बिटी अरे, पगली तुमने तो बच्चों की तरह रोना शुरू कर दिया, हाँ? एक भाई तो पहले ही खोचुकी हूँ परती हूँ, कोई मुझसे मेरा दूसरा भाई ने चीग ले जीता, बदमाशों के हाथ अभी तक इतने मजबूत नहीं होए कि तुम्हारे भाई की गर्दन तक पहुंच सकें लेकिन अब तुम लोगों का या रहना ठीक नहीं इसलिए आज से तुम मेरे घर पे रहोगी नहीं भाईया मौत तो एक बारी आती है लेकिन मैं चाहती हूँ जब ही वो आए तब उसके सामने कोई कायर नहीं बलकि तुम जैसे बहादुर भाई के बहन खड़ी हो जावर साब वनीशा इंस्पेक्टर सूरच को अपने प्यार के जाल में फासते फासते कहीं खुद उसके प्यार के जाल में फस गई लंबे आदमी की अकल खुटनों में होती है वो तो सुना था मगर तुम्हारी अकल कुटनों में भी नहीं जागेरा खत्रा मुझे वनीशा से नहीं बलकि उस फोटोग्राफर लड़की गीता से है जिसे आज तक तुम भी मेरे रास्ते से नहीं हाटा सके जावर साहब आज या तो वो लड़की जिन्दा रहेगी या फिर मैं गड़्ड आज असे स्पेरिट यह लो पेजगी बाकी कर दो एफ कर दो कर दो झाल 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 मौत तो एक बारी आती है लेकिन मैं चाहती हूँ जब भी वो आए तब उसके सामने कोई कायर में बलकि तुम जेसे बहादू भाई के बहन खड़ी हो खर अवाँ अवाँ जया वाँ भाई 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 बलो जो गिया कायर वाँ आ, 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 बोलो, आप पुने, मैलो, आपूटे बोल जागी रखाएं मुझे ने मालो, बता ने मालो बता बता जागी रखाएं मुझे ने वालो जागी रखाएं मुझे ने वालो हेलो, जावर साफ, इंस्पेक्टर सूरिज ने हमारे कल उपर वाले गडाउन पर शापा मार दिया है, और वो जागीरा की तलाश में है जावर साफ, इंस्पेक्टर सूरिज ने हमारे निकली दवाईयों को लेवर्टरी पर शापा मार दिया है और वो जागीरा की तलाश में है अब को जाटे बच्छा वामारों से इतनी जल्दी खबरा गए हो जाबर ये सिल्सला उस वक्त तक चलता रहेगा जब तक मैं अपनी बहन के खून का बदला नहीं ले लेता फैसला तुम्हें करना है जाबर चाहो तो जागीरा को बचा सकते हो या अपने काले धंदे की जागीर को यू पास्टर इसे क्या देख रहा हूं देख रहा हूं तुम इसी दुनिया के जनमें इंसान हुया आस्मान से उत्रे फरिष्टे हो अब सब्सक्राइब्स कि मैं बाप बेटे को फिर से मिला दूँ, आज से हम दोनों साथ में रहेंगे ने, ऐसे नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता डरता हूँ, मेरे बीते वे कल की परशाईया, सूरज के आने वाले कल बिना पड़ जाए मुझे ड़ा लगता है, जान पर धबा जरूर है लेकिन वो साया पैदा नहीं हुआ, जो सूरज के माते पर लग जाए फिकर मत करो जर्नेल दुनिया सूरज को तुम्हारे नाम से नहीं, मेरे नाम से जानती है और मेरा बीता हुआ कल उतना युजूल है, जितना के आज आज से तुम जर्नेल नहीं चस्पाल हो मेरे दोस्त, मेरे भाई सर सर, डियाईजी साब का फोन आया था कि आप फॉरण विलासपूर के लिए रवाना हो जाईए वहाँ दंगा फसाद हो गया है ओके, जस्पाल, यह मेरे खर का अड्रेस है तुम चलो, मैं आता हूँ बाबा, कहा जा रहे हैं आप, यह इस पते पर जा रहा हूँ मैं वहीं तो जा रहा हूँ, आये न मैं आपको छोड़ देता हूँ आये न बाबा, आये वीस साल पहले तुमने इसी तरह मुझे एक लाथ मारी थी फर्क सर्फ इतना है, कि वो तुम्हारी आखरी ठोकर थी और यह मेरी पहली ठोकर है क्यों? पहचाना नहीं, चरनेल मैं तुम्हारा पुराना वफादार साथी जुरावर तु? तु अब तक जिल्दा है? तुम्हारे नमक का हक अदा किये बगैर कैसे मर सकता हूँ, सर्थार? सर्थार वो सदार तो कब का मर चुका, सर्थावर? कब का मर चुका? मर चुका है मगर तुम्हारा पेटा, इंस्पेक्टर सूरज, तो अभी तक जिन्दा है तुझे तुझे कैसे मालूम कि सूरज मेरे बेटा है? कैसा मालूम? ये सब मैंने अपने मरहूम मालिक से सीखा जिसे मैंने ही मार डाला और उसकी सारी चायदाद पर गब्जा कर लिया है, भगवान उन्हें जन्नत नसीब करे उनका कहना था कि दुश्मन को कभी गोली से मत मारो उसका जीना हराम कर दो, वो खुद बे खुद मर जाएगा मुझे मारने से पहले अगर लोगों को ये पता चल जाए कि वो हराम जादा कमिशनर का बेटा नहीं, बलके एक टाकू का बेटा है तो दुनिया उस पर थूकेगी, वो सर उठा कर जी नहीं सकेगा और फिर तुम से मिलने से पहले, वो खुद अपने आपको भासी लगा लेगा फिर तुमारे बीश साल की तबस्या का क्या होगा, सुरदार? अगर मेरे खुन से तेरी प्यास बुचती है, तो मेरी जान ले ले ले, अगर मेरे बेटे अराज किसी को बताना, मेरे बेटे अराज किसी को बताना, जोरावर, उसे कुछ उमत करना तुम कहते हो तु नहीं करोंगा लेकिन अपने उस धानेतार से कहते ना आज के बाद चाबर की दुनिया में चांकनी की कोशिश ना करे वरना शेहर की किसी कली में उसकी लाश लावारिस पड़ी में लेगी छोड़ दो इसे मेम साब सॉरे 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 रात को आया नहीं बहुत सुरूरी काम था यह बात है रैज इंसे मिलो यह हमारे भाई चस्पाल सिंग जे अरे नमस्ते नहीं बेवगूफ इनके चर्णों की धूल लो और अपने माते पर लगाओ यही वो धूल है जो सितारे बनकर आज तुम्हारे कांदर पर चमक रहे हैं अब आज अब अब आज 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 बिटा किये बहुत मान इंसान है तेरे कांदर की सितारे मेरी चर्णों की धूल से नहीं बलके इस इंसान की मैनत के लगा हुए सितारे इनके हमेशा पूजा करना बेटा हमेशा पूजा करना बेटा अख़वारों में तेरी बहादुरी के कांदर पे पड़े लोगों की जबानी से बहुत खुशी हुई सुनकर अगर बेटे तुम्हारी जिंदगी के रास्ते में कुछ खतरनाक दुश्मन ऐसे हैं जो कमान जस्पाल मेरे बेटे को बुजदिल मत समझो यह हक तुफान से ठकरा सकता है और यह मत भूलो जस्पाल इस पर एक का नहीं तो पापों का अश्रिवाद है राइट सन राइट डैट ओकी डैट मैं ड्यूडी पे जा रहा हूं हाँ चाओ नमस्ते अच्छ बेटे जादी तो कर देनी चाहिए मगर भाया से कौन लड़की शादी करेगी यह मैम साब हलो सूरज तुम्हें मेरा नाम कैसे मालूँ जब मुझ ऐसे कोई लड़की किसी हैंसम लड़के को चाहती हो तो उसका नाम पता हांदान सब पता कर लेती है तुम्हारा नाम क्या है तुम तो नाम ऐसे पूछ रहो जैसे किसी चोड से कुछ बखवा रहे हो लड़की से नाम ऐसे थोड़ी ही पूछा जाता है तो फिर कैसे पूछा जाता है एक बहुत रुमैंटिक जगा हो एकमस्फियर भी बहुत रुमैंटिक हो और मैं एक तम अकेली बैठी हूँ और तुम खूब बंधन के आते हो और पूछते हो तेरा नाम क्या है? तेरा नाम क्या है? मिली गए हो तो कहे दो क्या दिल का पैवाम है? कहना तो कुछ भी नहीं है बस चाहत का पैवाम है तेरा नाम क्या है? तुझे काम क्या है? मिली गए हो तो कहे दो क्या दिल का पैवाम है? अजे कहना तो कुछ भी नहीं है बस चाहत का पैगाम है दे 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 तेरा नाम क्या है वो तुझे काम क्या है नाम मैंने अपना बताया दो तुझे घर का पता चल जाएगा घर का पता चल जाते ही मेरी गलियों के चक्कर लगाएगा चक्कर में डालके हमको तुम पीछा छुडाने लगी हो आखे लड़ा के हमसे क्यों आखे चुराने लगी हो प्यार की पहली नदर का गैसा ये अंजाम है तेरा नाम क्या है पत चिकाम क्या है पता बताओगी न अपना हम कैसे तुम्हे ढूंड पाएंगे आज मिली हो हित्त फाक से कल कैसे तुम्हे मिल पाएंगे थोड़ा तुम्हें तर साएंगे फिर हम जरा पास आएंगे सच्छी हो तुम्हे जूते तहले तुम्हे आज माएंगे सच्छी महाँबत का मेरी कैसा यही नाम है रे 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 रा नाम क्या है मिलती हो दुनिया के मिले में कभी मिलना हमें तुम अकिले में मिलती हो दुनिया के मिले में कभी मिलना हमें तुम अकिले में पता है अकिले में तुम क्या को रोगे बहुत देर तक घर पे जाने न दोगे करना तो कुछ भी नहीं है बस शादी का पैगाम है रे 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 तिरा नाम क्या है तुझी का क्या है मिल ही का हो सब जहे दो क्या दिल का पैगाम है अज कहना तो कुछ भी नहीं है बस शादी का पैगाम है रे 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 तिरा नाम क्या है तुझी का क्या है तुझी का क्या है तुझी का क्या है तुझी का क्या है वो तेरा नाम क्या है क्या है वो तेछे काम क्या है वो तेरा नाम क्या है गुड मॉर्निंग सर आपने जो हमका फिल्म रोल ड्वेल्प करने को देल रहा उनका फोटो आए गवा आईए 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 इंस्पेक्टर साहब आप हमारे घर आए खुदा की खुद्रत है अरे आपने क्यों तकलिफ की हमें भुला लिया होता जावर इसे पैचारते हो इंस्पेक्टर साहब दिन में हजारों आदमियों से मुलापात होती है मेरी इसे पैचानना मुश्कल है अब क्या ख्याले पसीना पहुच लो जावर शायद तुम्हे कुछ याद आजाए मैं याद कर रहा हूँ इंस्पेक्टर साहब की इतनी बड़ी रकम मैं हमेशा चेक से दिया करता हूँ लैक का पैसा रखने वालों के यहाँ आजकल बहुत रेड्स होती है यकेन मानी इंस्पेक्टर साहब मैं इस इंसान को तो जानता तक नहीं चावर यह वही आदमी है जिसने आंथनी को मारा था और इसी ने गीता की जान लिए जरूर ली होगी आदमी शकल से खुनी लगता है और यह खुनी तुम्हारा ही अदली है जाबर इंस्पेक्टर साहब आज कल साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि किसी का चेहरा किसी की चेहरे पर भी लगाया जा सकता है वैसे आप यह थाबित नहीं कर सकते के इसे रुपे मैंने कीता का खून कर निकले दिया और आप यह भी थाबित नहीं कर सकते के यह आदमी मेरा है सर एक लड़की यह प्रेजन्ट आपके लिए दे गई है प्रेजन्ट? हलो इंस्पेक्टर जो रुमाल तुमने मुझे दिया था पसीना पोच्चने के लिए अब खुद इस्तिमाल कर लो बाइद वे मेरा तौफ़ा कैसे लगा इंस्पेक्टर साहब? बहुत खुबसूरत लेकिन मेरी एक बाइए एक मिनट मैंने अपनी अभी बात खत्म नहीं की इंस्पेक्टर साहब तुम एक छोटी सी तस्वीर लेकर आये थे ये साबित करने के लिए के जागिरा मेरा दोस्त है अब मेरे तौफ़े के बाद तुम ये साबित नहीं कर पाओगे कि तुम मेरे दोस्त नहीं तो ये चल तुमने मुझे फांसने के लिए चली है क्या करो सूरच जब से तुम मेरे इलाके में आये हो मसली का काटा बन गया हो और अब इस डोर को काटे बिना कोई चारा भी तो नहीं लेकिन एक बाद आ रहा अगर तुम्हारे डिपार्टमेंट वालों ने ये तस्वीर देख ली तो तुम्हारा प्रोमोर्शन नहीं डिमोर्शन हो जाएगा और अगली मुलाकात में तुम मुझे हवल्दार की वर्दी में नजर आओगे अपनी काम्यावी पर बेवकूफ हसते हैं जाबर वैसे कभी-कभी बेवकूफ अकलमंदी का भी काम करते हैं तुमने मुझे ये तस्वीर भेज कर अपनी अकलमंदी का सबूत दिया लेकिन अपनी जबान खोलकर बेवकूफ बन बैठे अगर मुझे कुछ हुआ जाबर तो जो काटा तुम मेरे ले तयार कर रहे हो वो तुम्हारे गले में होगा क्यूंके मैंने तुम्हारी सारी बातें रिकॉर्ड कर ली हैं बिट्टू बिट्टू मनेशा इंस्पेक्टर सूरत से दोस्ती कहा था कहुँची कहिए क्या करना है मुझे दो दिन बार शिवरातरी है फुश्यों का त्योहार जिसमें हर आद्वी रंग और भंग के नशे में चूर होता है मैं चाहता हूँ इस बार सूरज को ऐसा नशाचड़े जो कभी न उत्रे मतलब इसके दो चार कत्वे सूरज की भांग में मिला दो लेकिन यह तो जहर है तुम्हारे हाथों पीएगा तो इसे अम्रित लगेगा नहीं मैं इसा नहीं कर सकती मैं सूरज से प्यार करती हूँ प्यार तो तुम बिट्टू से भी करती हो जो इस वक्त मेरे कब्स में है सही सलामत आप तुम्हार में है आप लाँ स्था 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 जीले जीले हर पल प्यार पे जीले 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 हर पल प्यार पे जीले जाने हो जाए कब क्या बता है किसे जीले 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 हर पल प्यार पे जीले सूना मैं सूना तू कस के तो देख ले चांदी सिवाओं में बसके तो देख ले इसे पहली की पिंटी में मिल जाए हूं प्यार कर ले सनम सोना में सोना तु कसके तो देख ले चांदी सिवाओं में बसके तो देख ले इसे पहली की पिंटी में मिल जाए हूं प्यार कर ले सनम सोना में सोना तु कसके तो देख ले की पू हिस में बसेसी के तो देख ले तो देख लेगा पिंटी me पिंटी में ले बसो बसु कर देख ले ले पुष्बू के जैती जवानी उड़ी जाए जवानी तो क्या जिन्दगानी उड़ी जाए पुष्बू के जैती जवानी उड़ी जाए जवानी तो क्या जिन्दगानी उड़ी जाए इससे पहले दूआ बनके फो जाए हो प्यार कर ले सनम सोना में सोना तु बसने तो देख ले चांदी सिवाओं में बसने तो देख ले इससे पहले दी पिक्ती में बिल जाए हो प्यार कर ले सनम सोना में सोना जीने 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 अर्फल प्यार से जीने जाने हो जाए कब क्या पता है किसे जीने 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 अर्फल प्यार से जीने मैं तेरी तू मेरा अर्मान है मैं चिसम तू मेरी जान है मैं तेरी तू मेरा अर्मान है मैं चिसम तू मेरी जान है इससे पहले दी जासे गुजर जाए हो प्यार कर ले सनम प्यार कर ले सनम सोना मैं सोना सुकस के तो देख ले चांदी सिवाओं में बस के तो देख ले इससे पहले की बिटी में मिल जाए हो प्यार कर ले सनम प्यार कर ले सनम प्यार कर ले सनुम, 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 प तराजू के एक पलड़े में मेरी मुहपत थी तूसरी में मेरी बहन का चिराग बिट्टू बिट्टू की जान बचाने के लिए मैंने अपनी मुहपत को दाव पर लगा दिया मैं तुम्हारी कुनेकार हू सुराज मुझे जो सजा देना चाहो देदो मैं उफ तक नहीं करूंगी बच्पन से लेके आज तक मुझे सिर्फ एक चीज सिखाई गई है कि गुनेगार को सक्स सक्स सजा दी जाए और तुम्हे भी सजा जरूर मिलेगी सजा जरूर मिलेगी मुझे सिर्फ इतना बता दो कि जावर ने उस मासूम को कहां कैद कर रखा है अजन्ता अपार्टमेंट के बेस्मेंट में बेस्मेंट चाड़ दो मुझे, चाड़ दो तुम्हें मेजी कहा ले जा रहा चाड़ दो मुझे अंडी अंडी चाड़ दो मुझे, चाड़ दो अंडी, प्लीज चाड़ दो करीं बाइता कैंड़ुडर त polu कि अ कि घू सुरू सब्सक्राइब कि बाता कि अ एया हॉ था कर्या हॉ अख ब्हुज। कहающ rod कि अटे है जटे हैं तबकि टोड़ति! कहा जह छीछआ नहा थिए और फिएार पोड़ है! कशा जहा था हैं तबकि आखे है. सब्सक्रामें कर दोजयक यज मैं विद हुट डत्ए कि दो तो तो पूंड़ कि ह नहिए वी तो पर वी तो तो तills 9 गज़ा. झीरा बेदाने झाल अंकर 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 कुछीन अंकर तुम्हें क्या आगे अंकर बाईया इस खुन की बात दुनिया ये हर्गीज नहीं मानेगी ये सूरज संग्राम सिंग का बेटा है छुटकी का भाई है बल्कि ये जानना चाहेगी कि तुम्हारा उससे क्या रिष्टा है कौन है वो तुम्हारा बीस साल जेल में उम्नामिक की जिंदगी गुजार कर तुमने बाप का फर्ज अदा कर दिया है सूरज को जनम जरूर तुमने दिया है पर अपनी चाती से लगा कर मैंने उससे पाला है वो कायर नहीं है बहादुर बाप का बहादुर बेटा है वो अपना हिसाब खुज चुकाएगा जिस बेटे की खुशी के लिए तुमने अपने हत्यार डाल दिये उस बेटे की बहन की सगाई कुछ दिनों बाद है क्या ये खुशी भी तुम सुरज से छीन लेना चाते हो सब्सक्राइब जर्नेल सिंग कमिशनर सहब ने अपने बेटे बेटी और खानदान की तारीफ में तो बहुत कुछ कह दिया लेकिन ये बताना भूल गए कि उनके खानदान का तालुक चोर और डाकों से भी है ये आप क्या कहरें सम्दी जी ये मेरा भाई है ये जर्नेल सिंग नहीं ये जस्पाल है आपकी यादास तंदोर हो सकती है मेरी नहीं आज से बीस बरस पहले ये शक्स मेरी अदालत में लाया गया था और इसे सजा मैंने सुनाई थी नहीं ये बात नहीं आपको जरू कोई धोका हुआ धोका हुआ नहीं बलकि अब आप धोका देने की कोशिश कर रहें आप अपनी बेटी के लिए कोई ऐसा खांदान ढूड़िये जो जर्नेल सिंग और जस्पाल में फर्क महसूस ने कर सकी हम आपके साथ रिष्टा जोड़ने नहीं चाथे नहीं ऐसा मत करिये हमारी बेटी की जिंदे की बरबाद हो जाएगी हमारी बेटी की बरबाद हो जाएगी हमारी बेटी की बरबाद हो जाएगी हटो किसे, चलिए यह आदमी कौन है डैडी, हर सवाल का जवाब देना जरूरी नहीं है सुरज, लेकिन इस सवाल का जवाब देना बहुत जरूरी है डैडी, यह आदमी कौन है, जिसकी वज़े से आपने अपनी बेज़ती बरदाश्त की, मेरी बेहन को बरबाद देखकर भी अब चुप रहे हमारे खानदान को गाली दी गई, फिर भी आपने कुछ नहीं का, बोलिए डैडी, यह आदमी कौन है, मैंने खाना, कि यह मेरा भाई जस्प मैं तेरी कस्म खाता हूँ, कि जिस तरह तू मेरा बेटा है, उस तरह यह मेरा भाई है जबनेल, इस खर के तुछ पनूगे ने पैसा नहीं, अगर तुछ खर की फलाई चाहता है, तो चला जाए आँसे जबनेल, जाए आँसे जबनेल, जाए आँसे? अखर की आँसे? आँसे मेरा जाए अजाए, वह तर आई है ना? और दाकू से हमारा कोई रिष्टा नहीं हो सकता मेरी बेहन की जिंदिगी तो ये बरबाद कर चुका है मा इससे पहले ये कोई और तूफान ख़ड़ा करे मैं इसे इस घर में नहीं रहने दूगा सूरज तुम जाना चाहते थे ना के जस्पाल तुमारे कमरा में क्यों गया था मैं बदा तुम्हें नहीं सग्राप जिंदिग आपको मेरी कौसम आपने बाकी मुझे नहीं पचाना आपके बेटे ने ठीक पचानगी है मैं कोई जस्पाल नहीं मैं डाको चरनेल सिंखो तुम्हें की का पेटे एक डाको का तुम जेसे शरीफों के खाननान से क्या रिष्टा हो सकता है मेरा तुम्हारा कोई रिष्टा नहीं मेरा तुम्हारा कोई रिष्टा नहीं पेटे कोई रिष्टा नहीं कर दो कर दो कर दो कर दो जावर साहब और कब तक मुझे यहाँ छुपे रहना होगा और कब बाहर निकलूँगा मैं देखो जैसे तुम यहाँ से बाहर निकलोगे वो इंस्पेक्टर सुरच पागल कुट्टे की तरह तुम पर तूट पड़ेगा और फांसी का फंदा हम दोनों के गले में होगा फांसी का फंदा तो हमारे गले में जरूर होगा लेकिन जावर साहब जिन्दगी भर में यहाँ भी तो नहीं रह सकता जब तक जावर जिन्दा है तुम या नेर होगे मैंने तुम्हारे बाहर जाने का पूरा इंतिजाम कर दिया है यह रहा तुम्हारा पासपोर्ट और यह रही तुम्हारी टिकेट इसका मतलब आज ही मुझे भेश पदल कर इस देश से बाहर जाना पड़ेगा बैस सिर्फ कुछ दिनों के लिए ताकि कीता और एंतिनी के कातिल को इंस्पेक्टर सूरज क्या उसका बाप भी न पकड़ सके इस्पेक्टर सूरज, आपका मुझी में जागे रहे इस वक्त, रामपुरा के खंडरों में चुपा हुआ है यह सुनिये, आप कोछ बोलें, मैं तुम्हारा बंदसी बाप बोलू हूँ बिटे मेरे होते हुए तुम्हारी बीवी, और बच्चों को कोई थकलिप नहीं होगी एंथनी को भी तुमने यही कहा था जागे रहा चिलाओ मत जाबर तुम तो वो शैतान हो जिसने अपने साथी की बीवी को भी नहीं छोड़ा लेकिन जाबर मैं अन्थनी नहीं चागीरा हूँ यह आप क्या कर रहे हैं डाइड लेट्स सेलब्रेट माई सान मेरे बेटे ने एक खूखा डखैत को गिर्फथार कर लिया कुछ तुम्हाद उसे फांसी हो जाएगी और मेरे बेटे के सीने में मेडल लग जाएगा मेडल एक सिंदगी का मुआफ़ा एक मेडल कल इस घर में चिराख जलेंगे यह घर राशन हो जाएगा तुम्हारी जिंदगी का सफर चमक उठेगा लेकिन जस तिये की बातला तुम चमकोगे उस तिये में तेल नहीं किसी का खून होगा मेरी समझ में नहीं आता डैड क्या आपको एक डाकू से इतनी हमदर्दी क्यों है हमदर्दी हमदर्दी डाकू से नहीं तुम से हो रही है जिस मेडल को लगाने के लिए तेरी चाती बेचेन हो रही है कल उसी के पीछे का ऐसा दाग मिलेगा एक ऐसा दाग के सारी जिंदगी तू रोता भी रहा तो अपने आसों से उसे धोर नहीं सकेगा डैड, यह आप कौन से दाग की बात कर रहे हैं? बहुत मुश्किल है बताना बेटे, बहुत मुश्किल है मुझसे वो राज की बात कही नहीं जाएगी और अगर कह दिया, तो तुमसे भी सुना नहीं जाएगा तुमसे नहीं सुना जाएगा बेटे, नहीं सुना जाएगा डैड तुम सुना चाहते हो तो सबसे पहले अपनी कलेजे को पत्थर का बना लो अपने दिल को लोहे की तरह मजबूत कर लो क्योंकि मुझे डर है उस रास की पिशली से तुमारा दिल चलकर प्राक्षा मज़ जाए ऐसी क्या बात है टैट बेटे जिसे तुम्हे प्यार करना था उससे तुमने नफरत की जिससे गले लगाना था उससे धक्या मारकर घर से बाहर निकाल दिया जिसकी कदमों में तुम्हे अपना सब रखना था उसके गले में तुमने फांसी का फंदा पहना दिया वो कोई और नी बलके बलके तुम्हारा वहाँ प्रे हा सुरच, तुम्हान बाप खबने जई तुम्हान बाप खबने जुम्हान झाल कर चन्हान गो puisque तुम्हान तुम्हान। तुम? हाँ बाबा आपका बेटा सुरज मेरा? हाँ बाबा तुझे पता चलगे कर मैं तुरा बाप हूँ सुरज बेटी बाबा बेटी बेटी बाबा बेटी बेटी तुम जले चैना ऐसे अगर अगर दुनिया आको पता चल गया कि तुम सग्राम सिंगी नहीं एक बाबा की बेटे हो तो तुमारी रुसुआई होगी शर्म के माने नहीं नहीं बबा पुझे शर्म नहीं फक्र है कि मैं आपका बेटा हूँ पुझे सिर्फ एक मौका दीजे बबा कि मैं आपके माथे से वो दाग मिटा सको बोलो बाबा वो खुनी कौन है बोलो बाबा बोलो बाबा बजे.. बाबा। तुम्हे मेरी मा की सौगंद लगू, बैटा, मत। उस ते वी तसम मत दे। मैं तुझे नहीं बता सकता। नहीं बता सकता… बाबा.. अगर आपने मुझे नहीं बताय तो आपको फासी होने से पहले मैं अपनी जान दे दूँगा। नहीं बिटा नहीं, ऐसी बाद, मत कर, मत कर ऐसी बाद बोलो बाबा बोलो फुनी का नाम बोल बाबा उसके नाम उसके नाम है जाबर जाबर क्यों क्यों अरे जाबर की शत्रणजी चालो से वजीर और बार्षा भी मात खा जाते हैं यह जर्नेल और उसका पेटा तो मामुल से प्यादे है जाबर अब तो तेरी मौद उतली ही दूर है चितली दूर मैं खड़ा हूं इंस्पेक्टर ये तुम्हारा पॉलिस स्टेशन नहीं जाबर का चक्रव्यू है जहां से तुम्हारा पाप जर्नेल भी बचके निकल नहीं पाया अरे तू क्या चीज़ है तुम्हारा प्रीज क्वारा प्रॉलिस स्टीज़ नहीं जड़़ा अजिए Kanga! Cezak rup coyi! Sen rup coyi Hop! हाखरे मुरमे, तकनोई सहादी घर चाहर! ये मिरा मुरमे, सहादी न तुन चाहर! कर लोर फब वर खजय घागो बार बार पर वसंद एड़ा जार फड़ा लार रार शड़ा पर बार टुड़ एड़ कर से अरा चार अयाार डर्माड़ को अभर कर दो एड़ा बार आ पर लोड़ा है कर दो का जो और बाओ लुटो और युट है जो कि अ बाओ बाद टो याल हुई कर दो बुई ध grain मैं पूना वार्ण करना नियुक्त इन्सपेक्टर साब, मन..मने से पहले बैटेना चाहता हूँ सर आप मेरा यकीन कीजिए जर्नेल सिंग मुझ्रम नहीं है उसने किसी के खुन नहीं किया खुनी है तो जाबर इसका कोई थबूत है तुवरे पास थबूत है सर मैं होस्पिटल से आ रहा हूँ इंस्पेक्टर शर्मा ने अपने सारे गुना कबूल कर लिये है और ये भी बताया है के जागीरा का खुन जाबर ने किया है जर्नेल ने नहीं ये रही उसकी स्टेटमेंट्स संगराम सहीं इंस्पेक्टर शर्मा की स्टेटमेंट की बुनियात पर तुम जर्नेल सिंग को देल से निकालने की इजाज़त कोट से ले सकते हो Thank you sir! Bablaaaaaa! Baba! Bablaaaaaa! Turel-Beylaaaaaa! Bablaaaaaa! Babu Ali! अब बबाले! गुरुष बेटाaaaaa! Baba! Baba… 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 बेटा, जिस बाप के लिए तुने ये बंदुक उठाई है, उसको कानून ने माफ कर दिया है! चल बेटा, चल घर चल! जब तक मैं जाबर का नाम और निशान नहीं मिटा देता? मैं वापस नहीं आउंगा, बाबा! जाबर को सजा कानून देगा! तु अपने हाथ में कानून मतले बेटा! अगर कानून होता तो वो आपको गुनेगार नहीं ठेराता, बाबा! बलके जाबर को गुनेगार ठेराता! मैं आपके साथ नहीं जाँगा बाबा, आप यहाँसे चले जाओ! नहीं बेटा, मैं, मैं तुझे साथ लेकर जाँगा, चल मेरे साथ! मैं कहता हो आप यहाँसे चले जाओ बाबा! देख बेटा, जिस बाबा की जान बचाने के लिए तुम हो उसके लड़ रहा है अगर तुझे साथ नहीं किया, तो वो अपनी जान देदेगा तेरी गसम वो अपनी जान देदेगा बेटा परतान रारिटा परतान सके जान बपनिए एचान परता परतान सके आप तेरост खाओए नहीं कि अविए विएुम्रोग आए नहीं क्लेभ KAश मरुम्रोड पसे यंपनिए चुम्रोच भफिएूग झाल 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 मिरा लिएगडा झाल जाल प्लाहिए था क्तेकेव अशुचय को द्रशा इसा वी अश्काव मैंने तेरे गुनाहों की सजा मैं तुझे दूँगा, जाबर मुझसे तुझे कुई नी बचा सकता आए विद्या सुझे अपर से खेश खेशा गमने पर आए पराकुन अचैनल के अपरोऔर विद्या करें गुद्पर्ड़क्या सेशार तुझे मतमें आईंटा उस्ट शाव्यार कानून की आपटराव्या चैनल पर शॉतख्या गुद्द्ध्या मैं उस्टाव न depths! बबबार! बबबार! बबपिण्सो एанд एा mata? बजएुоз, से रहां, की, एसे दिराबिट't बचित Leben Tales. बबपार! झाल झाल